हे एवरीवन, मेरा नाम Mohammed Nadeem है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel know your car with Mohammed Nadeem. So guys, thank you so much आपने मेरे चैनल पे विजिट किया। एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज पूरा चैनल विजिट करिए। इसमें आपको काफी सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगे जो डे टू डे बेसिस में आपको आपकी व्हीकल के फीचर्स एकदम सिंपल वे में समझने में और उनको यूज करने में हेल्प करेंगे। ये सब फीचर्स देखने के बाद अगर आपको वीडियोस यूजफुल लग रहा है तो अगेन रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियोस को लाइक करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करने के पहले एक रिक्वेस्ट मैं कर लेता हूँ। अगर किसी को मतलब काफी लोगों को कनेक्ट करना रहता है मुझसे, सो वो फोन पे तो to be very honest possible नहीं है, बट अगर आपको बात करना है मैं इंस्टाग्राम पे डीएम कर दीजिए, जब भी मेरे को मौका मिलेगा डेफिनेटली मैं उस पर आपको रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, मैं एक बार बोल भी देता हूँ, it is Mohammed Nadeem underscore ninety two, जो आपको लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपने कैप्शन देखा, आज हम लोग बात करने वाले हैं ये जो होल्ड है, auto hold feature new Innova Hycross में, इसके बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ऑटो होल्ड जो फीचर्स है आपको हाईक्रॉस के सारे वेरिएंट्स में मिल जाते हैं। अब ये काम कैसे करता है मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले इसमें एक बेसिक रिक्वायरमेंट है कि ड्राइवर जो है वो सीट बेल्ट पहना हुआ रहना चाहिए। अगर ड्राइवर सीट बेल्ट नहीं पहन रहा है तो Auto Hold Feature काम नहीं करेगा। अब फिलहाल आप जैसा देख सकते हैं मैंने सीट बेल्ट नहीं पहना, यहाँ पे वार्निंग भी आ रहा है। सो अगर मैं होल्ड का बटन प्रेस भी करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मैसेज पॉपअप हो गया कि brake hold unavailable, driver seat belt is unbuckled, यानी कि ड्राइवर ने सीट बेल्ट नहीं पहना है, इस वजह से ब्रेक Hold Feature काम नहीं कर रहा है। चलिए अभी मैं सीट बेल्ट पहन लेता हूं और आपको मैं दिखाता हूं कि ये फीचर काम करता कैसे है। सो, अब मैंने सीट बेल्ट पहन लिया है और अब मैं ये होल्ड का फीचर है इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ। तो जैसे ही मैं होल्ड का फीचर प्रेस करता हूँ आप देख सकते हैं ग्रीन कलर में ऊपर यहाँ पे होल्ड का एक आइकन आ गया। अब इसका मतलब ये होता है कि होल्ड जो है वो उस, उसको आपने ऑन कर दिया है, बट ये एक्टिवेटेड नहीं है। ये एक्टिवेट कैसे होएगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सो मैं अभी फिलहाल ब्रेक प्रेस कर रहा हूँ और व्हीकल को ड्राइव मोड पे डाल रहा हूँ। जैसे मैं ड्राइव मोड पे डाला, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक येलो कलर का होल्ड एक्शन में आ गया। अब ये येलो कलर का होल्ड का मतलब ये होता है कि Hold Feature जो है वो एक्टिवेट हो गया। ग्रीन वाला मतलब आपने ऑन किया है, येलो वाला मतलब Hold Feature एक्टिवेट हो गया। अब ये होल्ड के एक्टिवेशन का मतलब ये होता है कि सिस्टम ने, गाड़ी ने ऑटोमेटिकली सब व्हील्स को ब्रेक मार दिए हैं, अब गाड़ी जो है वो आगे नहीं जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गियर लीवर मेरा ड्राइव पे है, ड्राइव पे ऑटोमेटिक गाड़ी का अगर मैं ब्रेक छोड़ू तो गाड़ी आगे जाना चाहिए, बट अब जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ब्रेक छोड़ दिया, मेरा पैर पीछे है, व्हीकल ड्राइव मोड पे है, ये भी आप देख सकते हैं, बट गाड़ी जो है वो आगे नहीं जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो येलो कलर का आप होल्ड देख रहे हो, ये सिस्टम ने गाड़ी के ब्रेक को होल्ड करके रखा है। अब ये कैसे गाड़ी आगे जाएगा तो ये भी एकदम सिंपल है। जैसे ही मैं, आप देख सकते हैं, एक्सेलरेशन पे पैर रखता हूँ, गाड़ी अपने आप चलने लग जाता है और यहाँ से येलो कलर का जो लाइट है वो भी चले गया। अब जैसा कि मैं वापस से ब्रेक अप्लाई करता हूँ, जैसा मैं अभी कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। तो जैसे ही मैंने ब्रेक अप्लाई किया, गाड़ी स्टैंड स्टिल हो गई, फिर से येलो कलर का होल्ड आ गया। और अब वापस से अगर मैं ब्रेक रिलीज करता हूँ तो वो केस में भी गाड़ी आगे नहीं जाएगी, जबकि यहाँ पे आप देख सकते हैं गाड़ी ड्राइव मोड पे ही है। तो अब इसका फायदा क्या है, ये फीचर का मेन यूटिलिटी क्या है, एडवांटेज क्या है, क्या यूजफुलनेस आपको ये फीचर से मिलने वाली है। तो जैसा आपको पता है, जैसा आप स्टॉप एंड गो ट्रैफिक में गाड़ी ड्राइव करते हैं, so stop and go traffic में होता क्या है, आपको बार बार मतलब ट्रैफिक मिलेगा, आपको न्यूट्रल करना पड़ेगा या पार्किंग करना पड़ेगा और उसके बाद आप ब्रेक पे से पैर हटा सकते हैं। बट अगर होल्ड का फीचर आपने एक्टिवेट करके रखा है तो आपको न्यूट्रल या पार्किंग बार बार करने का जरूरत नहीं है। आपने जैसे ही ब्रेक किया, आप देख सकते हैं Hold Feature जो है ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है और आप ब्रेक पे से पैर हटा सकते हो और गाड़ी भी आगे नहीं जा रहा है। तो जो स्टॉप एंड गो ट्रैफिक रहती है, स्पेशली जैसा मुंबई सिटी में या आप मेट्रो सिटीज में बाकी की भी देखते हैं ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हैवी होता है दिल्ली वगैरह में, तो वहाँ के लिए ये फीचर बहुत अच्छा है, मतलब बहुत ज़्यादा कंफर्ट आपको देता है, बहुत ईज देता है चलाने में। सो होप ये वीडियो आपको क्लियर है। इसमें कुछ भी अगर आपको डाउट है प्लीज़ कमेंट करिए, डेफिनेटली उसका भी मैं आंसर आपको कर दूंगा। Thank you so much.